कुद्रत के भी इतने रूप है जो हम सोच भी नहीं सकते इसी धर्ती पर ऐसी ऐसी जगें मौजूद हैं जिने देखकर हम हैरान रह जाते हैं हमें यकीन ही नहीं होता कि प्रकृती ऐसा अद्बूत चीजे बना चुकी है कुद्रत के कुछ ऐसे ही अनोखे रंगों को समेट कर हम आपको बताने जा रहे हैं आज हम आपको एक ऐसी अद्बूत जील के बारे में बताएंगे जो देखने में किसी विशाल का है ड्रैगन की आग की तरह लगती है माना जाता है कि धर्ती पर एक वक्त में ड्रैगन का अस्तित्व होता था और उनके मुँसे आग निकलती थी खास्तोर पर जापान और चीन में इन्हें लेकर तमाम मान्यता है जापान के माउंट हचिम ताई के घने जंगलों में कागाई नूमा नाम की एक जील में मौजूद है जिसे लोग ब्रैगन की लव स्टोरी से जोड कर देखते हैं ये जील देखने में किसी विशाल का है ड्रैगन की आग की तरह लगती है ड्रैगन्स आई लैक की तस्वीरे देखकर आपको एक बार ये फोटो शॉप की हुई या फेक लगेगी क्यूंकि ये हूबहू किसी बड़े विशाल ड्रैगन की आग जैसी ही है दिखने में ये भले ही अजीब लगे लेकिन कागाई नुमा जील की तस्वीर बिलकुल असली है ये जील यू तो ठंड से जमी रहती है लेकिन वसंद के मौसम में ये विशाल नीली आख में तबदिल हो जाती है इस दोरान जापान में थाविंग यानी बर्फ के पिघलने की प्रत्रिया सुरू हो जाती है हर साल मई से जून के महीने में जब बर्फ पिघलती है तो ये जील आख की तरह दिखाई देने लगती है इस जील को साल 2016 में एक फोटोग्राफर ने तस्वीर खीचने के बाद ड्रैगन की आख कहा था जबसे इसका ये नाम मस्खूर हो गया वैसे मानियता ये भी है कि ये गोल जील दो ड्रैगन के प्यार की कहानी दिखाती है कुछ लोग यहां आका ड्रैगन गौर्ड को चढ़ावे भी चढ़ाते हैं वैसे विज्ञान इन बातों को नहीं मानता विज्ञानिकों के मताबिक बसंत में गर्मी होनी की वज़े से जील के बीचो बीज बर्फ इकठा हो जाती है और आसपस पानी रह जाता है यही वज़े है कि यह आक की पुतली जैसी लगती है कुछ मीडिया रिपोर्टर कहती है कि हवा चलने पर बर्फ का टुगडा हिलता है और यह बिल्कुल किसी आक के चलने जैसा लगता है सो फ्रेंज कैसा लगा आपको आज का ये वीडियो हमें कमेंट्स में जरूर बताए वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें